गढ़चिरौली छत्तीसगढ़ सीमा पर धनोरा तालुका में शनिवार को पुलिस नक्सल मुठभेड़ में सी सिक्सटी जवानों द्वारा 26 नक्सली मारे गए। उन्हें बधाई देने और उनके बारे में जानकारी देने के लिए आज पुलिस विभाग की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। राज्य के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सी सिक्सटी कर्मियों को बधाई दी। उन्होंने सी सिक्सटी कर्मियों और अन्य भाग लेने वाले पुलिस अधिकारियों, कर्मचारियों को भी बधाई दी।
उन्होंने कहा कि इससे पहले भी पुलिस विभाग बड़ी संख्या में नक्सलियों को रोकने में सफल रहा है और राज्य में शांति व्यवस्था कायम करने में पुलिस की बड़ी भूमिका है। पुलिस द्वारा की गई योजना और समाधान योजना से जिले में शांति स्थापित करने में मदद मिल रही है। यात्रा के दौरान उन्होंने पहले शहीद हुए सैनिकों की पत्नियों से मुलाकात की और गवाही दी कि उन्होंने उनके बयानों को स्वीकार कर लिया है और उनकी भर्ती और अन्य मांगों को स्वीकार कर लिया है। गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल ने उनकी मांगों पर ध्यान दिया और उन्हें आश्वासन दिया कि वह इस मामले को सरकार के समक्ष उठाएँगे और इसे स्वीकार करने का प्रयास करेंगे। राज्य के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल ने भी इस अवसर पर आयोजित सी सिक्सटी जवानों के बधाई कार्यक्रम में भाग लेने वाले प्रतिभागियों को बधाई दी। अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक डॉक्टर भूषण कुमार उपाध्याय, पुलिस महानिरीक्षक nagpur चेरिन दोरजे, गढ़चिरौली रेंज के पुलिस उप महानिरीक्षक संदीप पाटिल, जिला पुलिस अधीक्षक अंकित गोयल, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक समीर शेख, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सौम्य मुंडे, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अहेरी अनुज तारे उपस्थित थे। इस मौके पर गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल ने कहा कि अगर कोई बंदूक की नोक पर अशांति फैला रहा है तो उसे रोका जाएगा और हम इस जिम्मेदारी को सफलतापूर्वक निभा रहे हैं। जवान बड़ी कठिन परिस्थितियों में काम कर रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा कि वह इस मुद्दे को सरकार के सामने उठाएँगे और इसे सुलझाने का प्रयास करेंगे। पुलिस विभाग में स्थानीय युवाओं को प्राथमिकता देने से यहाँ रोजगार के अवसर पैदा होंगे और साथ ही उन्हें यहाँ की स्थिति से भी अवगत कराया जाएगा, क्योंकि वे स्थानीय हैं, जिससे नक्सलवाद को कम करने में मदद मिलती है। इस बार उन्होंने करुणा के साथ दूसरों की मांगों को पूरा करने का वादा किया। उन्होंने यह भी कहा कि सरकार इन सभी पर सहानुभूति के साथ विचार करेगी। वित्त विभाग की मंजूरी मिलने के बाद सरकार जल्द ही कोई फैसला लेगी। उन्होंने अपनी भावनाओं को व्यक्त किया कि मुझे यहाँ आकर और सभी से मिलकर बहुत खुशी हुई है। इस मौके पर संदीप पाटिल ने कहा कि अगर देश में सबसे ज्यादा वीरता पदक जीते जाते हैं तो वह सी सिक्सटी सैनिकों के लिए होंगे। सी सिक्सटी जवानों का प्रदर्शन काबिले तारीफ है। उन्होंने पुलिस विभाग को बधाई भी दी। इस अवसर पर पुलिस अधीक्षक अंकित गोयल ने उपस्थित अतिथियों का आभार व्यक्त किया। गढ़चिरौली पुलिस मुख्यालय पहुंचकर गृह मंत्री ने शहीद स्तंभ पर श्रद्धांजलि दी। इसके बाद उन्होंने पुलिस से बातचीत करते हुए जवानों के उल्लेखनीय प्रदर्शन और बहादुरी की सराहना की। उन्होंने कहा कि कुख्यात मिलिंद तेलतुंबड़े की मृत्यु से तीन राज्यों को लाभ होगा।
उन्होंने तीन राज्यों में नक्सल आंदोलन को कमजोर करने की पूरी कोशिश करने के लिए गढ़चिरौली पुलिस की सराहना की। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि आने वाले वर्षों में गढ़चिरौली पुलिस तीनों राज्यों के सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास करेगी। गृह मंत्री ने अपने संबोधन में कहा, राज्य सरकार नक्सल विरोधी शहीदों के परिवारों के साथ मजबूती से खड़ी रहेगी और सरकार उनकी मांगों पर ध्यान देगी। गढ़चिरौली से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।
Studio.